जब किसी परिवार के सदस्य के मृत्यू हो गई हो तो बच्चे को ये समझाना ज़रूरी है कि मरने के बाद कोई लोटकर नहीं आ सकता। जो मर गए हैं वो फिर से वापिस नहीं आ सकते। बच्चों को बताएं कि जब शरीर के अंग काम करना बंद कर देते हैं तब इनसान की मौत हो जाती है। मृत्यू की वज़ समझ आने पर बच्चे खुद को गुजरे हुए व्यक्ति की मौत का जिमिदार नहीं समझेंगे। दूसरी एहम बात जो बच्चों को बतानी ज़रूरी है कि बढ़ापा और बिमारी मृत्यू का कारण है। ऐसा करने से बच्चे को ये महसूस नहीं होगा कि वे उन्हें अकेला छोड़कर चले गए। बच्चों से सही समय पर बात करनी ज़रूरी है। गुजरे हुए व्यक्ति दूसरी दुनिया में चले गए हैं या स्वर्ग चले गए हैं ये बताना गलत है। ठीक से समझाने पर बच्चा ये बात समझ जाएगा। बच्चे को ये दुखी खबर बताते समय अपने आप को काबु में रखें। यदि आप रो पड़ेंगे तो बच्चे के लिए ये समय और मुश्किल हो जाएगा। यदि दादे के मृत्यों हो गई हो तो पिता इस बारे में बच्चे से बात ना करें तो बहतर होगा। मा या फिर परिवार के किसी और सदस्य का समझाना ठीक होगा। इससे बच्चे अपने आप को संभाल पाएंगे।